हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel best study in Hindi पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि जो साधारण ब्याज का प्रश्न होता है इसको किस तरह से हल किया जाता है। देखिए, यहाँ पर पहला प्रश्न है, एक आदमी बारह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से आठ हज़ार पाँच सौ रुपये उधार लिए तो उस आदमी को तीन साल बाद कितना ब्याज देना पड़ेगा? यानी देखिए, बारह प्रतिशत वार्षिक दर से साढ़े आठ हज़ार रुपये कोई व्यक्ति लिया है तो देखिए तीन साल बाद कितना ब्याज देना होगा यह आपको बताना है। तो देखिए, इस प्रश्न को हम लोग साधारण ब्याज का फार्मूला से हल करेंगे। देखिए, साधारण ब्याज का फार्मूला होता है मूलधन और गुना में होता है समय और इसके गुना में होता है दर और बट्टा में होता है सौ। यह फार्मूला होता है साधारण ब्याज को निकालने के लिए। देखिए, यहाँ पर साढ़े आठ हज़ार रुपये लिया हुआ था। मूलधन हम लोग उसको कहते हैं जितना रुपये हम लोग किसी से लेते हैं। तो देखिए, मूलधन के जगह पर सबसे पहले लिखेंगे साढ़े आठ हज़ार रुपये को। इसके बाद देखिए गुना में लिखना है समय को। देखिए यहाँ पर समय तीन साल है और देखिए दर जो है वह है वार्षिक। तो देखिए हम लोग समय के जगह पर यहाँ पर तीन को लिखेंगे। अब देखिए गुना में लिखना है दर को। यहाँ पर देखिए दर जो है वह है बारह प्रतिशत, तो बारह को यहाँ पर लिखेंगे। और देखिए इसके बटा में है सौ, तो इसके बटा में लिखेंगे सौ को। देखिए यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। अब देखिए ऊपर में जो भी संख्या है इसका हम लोग आपस में गुना को करेंगे। देखिए यहाँ पर पचासी है, इसको सबसे पहले लिखेंगे। देखिए तीन से गुना बारह में करें यह हो जाएगा छत्तीस। अब देखिए हम लोग पचासी में छत्तीस से गुना को करेंगे। छः से गुना पाँच में करें यह होगा तीस का जीरो, तीन होगा हासिल। छः से गुना आठ में करें यह होगा अड़तालीस, तीन था हासिल तो यह हो जाएगा इक्यावन। अब देखिए तीन से गुना पाँच में करें यह होगा पंद्रह का पाँच, एक होगा हासिल। तीन से गुना आठ में करें यह होगा चौबीस, एक था हासिल तो यह हो जाएगा पच्चीस। यहाँ पर देखिए जीरो है, एक और पाँच को जोड़ने पर यह होगा छः।
पाँच और पाँच को जोड़े, यह होगा दस का जीरो, एक होगा हासिल। यहाँ पर देखिए दो है और एक था हासिल, तो यह होगा तीन। यानी देखिए उसका जो ब्याज होगा वह होगा तीन हज़ार साठ रुपये। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, रमेश ने अठारह हज़ार रुपये उधार लिए थे, जो उसने चार साल बाद ब्याज सहित चौबीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये वापस कर दिए, तो ब्याज का वार्षिक दर क्या होगा? आपको देखिए दर को निकालना है। देखिए कोई एक रमेश नाम का आदमी था, वह देखिए अठारह हज़ार रुपये किसी से लिया था और देखिए चार साल बाद वह जो पैसा दिया है वह ब्याज को लेकर के चौबीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये दिया है। तो आपको उसका दर को निकालना है। देखिए सबसे पहले हम लोग यह जानेंगे कि वह कितना रुपये ज़्यादा दिया है, यानी ब्याज के रूप में कितना उसने दिया है। तो देखिए हम लोग सबसे पहले लिखेंगे चौबीस हज़ार चार सौ अस्सी को, यह देखिए ब्याज सहित है और उसने देखिए जो पैसा लिया था वह था अठारह हज़ार। तो देखिए हम लोग इसमें से अठारह हज़ार को घटाएंगे। देखिए इसको घटाने पर यह आएगा छः हज़ार चार सौ अस्सी। यह देखिए हो गया ब्याज। देखिए दर को निकालने के लिए इसका एक फार्मूला होता है। सबसे पहले हम लोग फार्मूला को लिखेंगे। देखिए दर बराबर होता है ब्याज और गुना में होता है सौ और देखिए इसके बट्टा में होता है मूलधन और गुना में होता है समय। यह फार्मूला होता है दर को निकालने के लिए। यहाँ पर देखिए ब्याज निकल कर के आया है वह है छः हज़ार चार सौ अस्सी रुपये। देखिए इसको हम लोग सबसे पहले ब्याज के जगह पर लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर फार्मूला में गुना में है सौ और देखिए इसके बटा में लिखना है मूलधन को। देखिए मूलधन यहाँ पर दिया हुआ था अठारह हज़ार रुपये, यानी देखिए जितना रुपये हम लोग किसी से लेते हैं वह मूलधन होता है। इसको देखिए लिखेंगे यहाँ पर। अब देखिए लिखना है समय को। देखिए यहाँ पर प्रश्न में समय दिया हुआ था वह था चार साल बाद। तो देखिए समय के जगह पर यहाँ पर चार को लिखेंगे। देखिए यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा, यह जीरो से यह भी जीरो कट जाएगा।
अब देखिए हम लोग यहाँ पर संख्याओं को काटेंगे। देखिए चार से चौंसठ को काटे, यह कटेगा सोलह बार में। चार से आठ को काटे, यह कटेगा दो बार में। यानी अगर आप चार से छः सौ अड़तालीस को काटते हैं तो वह एक सौ बासठ बार में कटेगा। अब देखिए हम लोग अठारह से एक सौ बासठ को काटेंगे तो देखिए अठारह के पहाड़ा में एक सौ बासठ नौ बार में आता है। यानी देखिए संख्या कट करके यह आया नौ, यानी देखिए दर जो होगा वह हो जाएगा नौ प्रतिशत। दर जो होता है हमेशा प्रतिशत के रूप में होता है। तो देखिए इस तरह से आपको साधारण ब्याज के प्रश्नों को हल करना है।